हेलो फ्रेंड्स, मेरी आज की सिंपल सी रेसिपी का नाम है बचपन की मिठाई। और ये मिठाई है चीनी का पराठा। इस पराठे को हम दो तरह से बनाएँगे। एक बनेगा crispy और एक बनेगा soft. और खाने में दोनों ही बहुत टेस्टी लगते हैं। तो पहले हम बनाएँगे crispy paratha. Crispy paratha बनाने के लिए हम आटे की एक लोई को लेकर एक रोटी के साइज़ के जितना बेल लेंगे और फिर उस पर हम अच्छे से एक चम्मच के अराउंड देसी घी लगाएँगे। देसी घी को पूरी रोटी में अच्छे से हाथों से स्प्रेड कर लें। जब देसी घी अच्छे से स्प्रेड हो जाए, तब हम उसमें दो से ढाई चम्मच के अराउंड डालेंगे चीनी। चीनी को भी अच्छे से हाथों से फैला लें। चीनी जब अच्छे से फैल जाएगी तो इस पराठे की अब हम करेंगे लेयरिंग। लेयरिंग होगी इसकी लच्छे पराठे की जैसा। एक लेयर अंदर और एक लेयर बाहर करते हुए हम पूरे पराठे को अच्छे से लेयर में डिवाइड कर देंगे। लेयर्स बनाते हुए हमें पराठे को बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है। हल्के हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हम पूरे पराठे की लेयरिंग करेंगे और फिर इसको हाथ से घुमाते हुए राउंड शेप दे देंगे। इसका एंड पार्ट हम लोई के बीच में फिक्स कर देंगे। इसके बाद लोई को अच्छे से प्रेस करें और हल्का सा सूखा आटा लगाएँ और फिर हम इसे हल्के हाथों से वापस बेलेंगे। हमें पराठे को हल्के ही हाथों से बेलना है, बहुत प्रेशर नहीं डालना है, नहीं तो फिर इसमें हमारी लेयर्स जो हैं वो अच्छे से बनकर नहीं आएँगी। गरम तवे पर डालेंगे और इस पराठे को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही सेकेंगे। आप चाहे तो देसी घी लगाकर या फिर कोई भी रिफाइंड ऑयल से इसको सेक सकते हैं। पराठे में जब ब्राउन स्पॉट्स आ जाएँ तो उस पर ऑयल लगाने के बाद उसे फ्लिप कर दें और फिर दूसरी साइड भी उस पर ऑयल या घी लगा, लगाकर अच्छे से पका लें। दोनों साइड से अच्छे से जब पराठा पक जाएगा तो ये पराठा पककर बहुत ही ज़्यादा crispy लगता है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने पे। तो ये था एक तरीका चीनी के पराठे को बनाने का, जो कि बनता है बहुत ही crispy. ट्राई ज़रूर करें। ये देखिए, इसको ऐसे चिमटे से या फिर किसी भी चम्मच की सहायता से घुमाते हुए अच्छे से हमें पकाना है और ये चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन होकर अच्छे से पक जाएगा। ठंडा होने के बाद भी ये पराठा crispy रहता है। ये देखिए मेरा पराठा लग रहा है ना crispy, और ये पराठा ठंडा होने के बाद भी काफ़ी देर तक crispy रहता है। अब हम बनाएंगे चीनी का soft paratha. ये पराठा खाने में वैसा ही टेस्टी होता है, बट ये बहुत soft बनता है। तो इसको बनाने के लिए।
हम आटे की दो बॉल्स लेंगे और दोनों ही बॉल्स इक्वल साइज़ की होनी चाहिए। उन दोनों बॉल्स को अच्छे से हम राउंड शेप दे देंगे। अब दोनों बॉल्स में सूखा आटा लगाकर हाथों से प्रेस करते हुए पूड़ी की साइज़ के जितना दोनों बॉल्स को हम बड़ा कर लेंगे। ऐसा करने से हमें बेलने में बहुत हेल्प मिल जाती है और हमारी रोटी या पूरी जो भी होती है वो गोल बनकर आती है। अब हम दोनों बॉल्स को रोटी के साइज़ के जितना बेल लेंगे। आप इन्हें अलग अलग भी बेल सकते हैं और आप इनको एक दूसरे के ऊपर रखकर हल्का सा बीच में सूखा पाउडर डालकर भी बेल सकते हैं। हमारी दोनों लोई बेलकर रोटी के साइज़ की हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसमें से हम एक रोटी को हटा देंगे और दूसरी रोटी को हम चकले पे ही रहने देंगे। अब इस रोटी के ऊपर हम चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, बट फिर भी इसमें मिनिमम दो चम्मच चीनी तो लग ही जाती है। इसमें हम चीनी डालकर अच्छे से इसे हाथों से चारों तरफ फैला लेंगे। ये देखिए, चीनी अच्छे से चारों तरफ फैल गई है। अब हम इस रोटी के ऊपर दूसरी रोटी डालेंगे और फिर इसको चारों तरफ से हाथों से प्रेस करते हुए अच्छे से बंद कर देंगे। हमें इसकी साइड्स कहीं से भी खुली नहीं रहने देना, अच्छे से प्रेस कर देंगे और फिर हम बेलने से इसको हल्का हल्का बेल लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारी जो साइड्स है और अच्छे से प्रेस हो जाएंगी, फिर कहीं से भी खुलने का कोई चांस नहीं रहेगा। बेलने के बाद पराठे को गरम तवे पे डालें। जब पराठे पे लाइट ब्राउन स्पॉट्स आ जाएं तो पराठे को फ्लिप करें और इसमें लगाएं देसी घी या अपनी पसंद का कोई सा भी ऑयल लगाएं। पराठे को दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन होने तक पकने दें। घी लगाने के बाद पराठे को फिर से फ्लिप करें और दूसरी साइड पे भी अच्छे से घी या ऑयल लगाएं। इस तरह से पराठे को दोनों तरफ से अच्छे से पकाएं। ये देखिए पराठा मेरा फूल रहा है। फ्लिप करते हुए पराठे को अच्छे से दोनों साइड से पकाएं और आप इसे चम्मच की सहायता से घुमा घुमा कर भी पका सकते हैं। ये देखिए पराठे में कितने अच्छे गोल्डन ब्राउन से स्पॉट्स आ गए हैं। तो ये था हमारा chini ka parantha टाइप टू, जो कि बनकर बहुत ही soft होता है। इस पराठे को आप अचार के साथ या फिर चटनी के साथ खा सकते हैं। ये पराठा बहुत ही टेस्टी होता है, मज़ा आ जाता है इस पराठे को खाकर। ये देखिए, अब मैं आपको इस पराठे की लेयरिंग दिखाती हूँ। तो ये दोनों पराठे हमारे अलग-अलग आराम से निकल रहे हैं और चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो ये थे मेरे दो तरह के चीनी के पराठे। I wish आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। So please like my recipe and subscribe my channel and share my video. Thank you. फिर मिलते हैं नई डिश के साथ।